आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ difference between micro economics and macro economics. तो अगर आप ये क्वेश्चन को लेकर बहुत ज़्यादा डाउट में हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर कंसिडर करिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप करने की कोशिश बिल्कुल मत करना, जिससे आपको समझ में आ पाएगा पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ कि difference between micro economics and macro economics. तो आते हैं अपने वीडियो पे। मेरा नाम है आकाश कुमार चौहान और आप मेरे साथ देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल exam bell. इसी बात पे keep subscribe my channel and hit the bell icon for getting more updates. पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि difference between micro economics and macro economics ये क्लास 11th में आने वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, इसीलिए अगर आप क्लास 11th की तरफ से ये वीडियो देख रहे हो तो मैं आपसे ये कह देना चाहता हूँ कि ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसे प्लीज़ इसे स्किप मत करिएगा, ध्यान से इसे देखिएगा। तो आइए आप अपनी वीडियो के ऊपर चलते हैं और बात करते हैं difference between micro economics and macro economics. तो आज हम बात कर लेते हैं। तो इस साइड हम लिखेंगे Micro Economics और यहाँ हम बात करेंगे Macro Economics की। अब देखो, Micro Economics की बात हमने अपने पिछले वीडियो में पूरी तरह से की थी, तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो आप उस वीडियो को सर्च कर सकते हो और चाहो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने, वहाँ से भी आप उस वीडियो को देख सकते हो, क्योंकि वहाँ पे हमने Micro Economics की पूरी डिटेल में बात की थी। क्योंकि जब भी आप डिफरेंस की बात करोगे तो आपको दोनों के बारे में पता होना ज़रूरी है। तो हमने Micro Economics के बारे में पिछले वीडियो में डिटेल में पूरी बात कर ली थी। Macro Economics की बात की जाए तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि Macro Economics जो है वो आपकी 11th का सिलेबस नहीं है, ट्वेल्थ से रिलेटेड है। तो यहाँ पे हम उतने डीप बात नहीं करेंगे, इसलिए हम डायरेक्ट आ गए डिफरेंस के ऊपर। क्लियर है? तो यहाँ से मैं आपको कहना चाहूँगा, सबसे पहला पॉइंट हमने पढ़ी थी डेफिनेशन कि what do you mean by micro economics. तो हमने देखा था कि Micro Economics क्या है, तो हमने देखा था study of economics at individual level. मैंने आपसे कहा था कि Micro Economics वो इकोनॉमिक्स है जहाँ पे हम ह्यूमन बिहेवियर पढ़ते हैं बिजनेस में, लेकिन एक छोटी इकाई के ऊपर, इंडिविजुअल यूनिट के ऊपर। बिल्कुल इसका उल्टा है, अपोजिट है Macro Economics. Macro Economics बोलता है कि मैं भी इकोनॉमिक्स हूँ, मतलब कि मैं भी स्टडी ऑफ इकोनॉमिक्स ही हुआ, क्योंकि मैं उसी का ब्रांच हूँ। तो study of economics at aggregate level, मतलब कि सभी को लेकर, ये एग्रीगेट लेवल की बात करता है, या हम बोल सकते हैं टोटल की बात करता है, एग्रीगेट या टोटल लेवल। ये हो गई पहली डिफरेंस इनकी डेफिनेशन कि Micro Economics क्या है और Macro Economics क्या है। सिंपली हम बोल सकते हैं इन दोनों का डिफाइन हम लिख दें तो हमें पहला डिफरेंस मिल जाएगा।
दूसरे डिफरेंस की बात कर लेते हैं। अगर मैं आपसे दूसरी डिफरेंस के बारे में बात करूँ तो ये कह सकते हैं हम कि Micro Economics जो होता है वो रिलेटिवली स्मॉलर है, स्मॉलर होता है मैक्रो के मुकाबले। और ये हम साफ देख पा रहे हैं, आप देख सकते हो कि ये इंडिविजुअल यूनिट की बात करता है और ये एग्रीगेट लेवल की बात करता है। तो सीधी सीधी बात है कि माइक्रो जो है मैक्रो से छोटा है, जबकि जो मैक्रो होता है वो हमको पता है कि वो रिलेटिवली ब्रॉडर है। क्लियर है? ये हमारे पास दो डिफरेंस हो गए। तीसरे डिफरेंस की बात की जाए तो ये थोड़ा सा टेक्निकल है और ये मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया भी था। ये है कि soul of micro economics क्या है। तो हम बोलेंगे सोल ऑफ माइक्रो है, soul of micro economics is price theory. हम यहाँ पे प्राइस थ्योरी के ऊपर बहुत डिपेंड करेंगे। इसका मतलब ये है कि Micro Economics में आप जितने चैप्टर्स पढ़ोगे हर चैप्टर कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्राइस के ऊपर डिपेंड करेगी करेगी। क्लियर है? इसलिए हम बोलते हैं कि Micro Economics का जो सोल है वो है प्राइस थ्योरी। ओके, लेकिन इसका बिल्कुल यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इनका अलग सोल है। तो हम बोल सकते हैं soul of macro economics, soul of macro economics क्या हो जाएगी? Theory of income. यहाँ पे जो सोल है वो थ्योरी ऑफ इनकम है। क्यों है, कैसे है, ये हम ट्वेल्थ में ही बात करेंगे। यहाँ पे अभी आप जानने की कोशिश बिल्कुल नहीं करो। यहाँ पे आप मैक्रो को जितना हो सके उतना कम जानो तो आप माइक्रो पे कंफ्यूज नहीं होगे। क्लियर है? फोर्थ डिफरेंस की बात की जाए, when we study micro economics, जब हम Micro Economics पढ़ेंगे, ठीक है, when we study micro economics, macro economics still constant. आप जब माइक्रो पढ़ोगे तो जो मैक्रो है वो कांस्टेंट रह जाएगी। मतलब कि आप माइक्रो पढ़ रहे हो तो मैक्रो जहाँ पे थी वहीं पे उसे रहने दो, ना ही उसको ऊपर करना है ना ही उसे नीचे करना है। तो हम ये बोलते हैं कि when we study micro economics the macro economics still at constant level. Clear है? बिल्कुल इसी का उल्टा है। अगर मैं यहाँ बात करूँ तो यहाँ मैं बोल सकता हूँ कि when we study macro economics, जब हम मैक्रो पढ़ेंगे, Macro Economics, तो हम बोलेंगे micro economics is at constant level. तब जो माइक्रो है वो कांस्टेंट लेवल पे रहेगी। अब सर इसका कारण क्या है सर, रीज़न क्या है? रीज़न इतना सही है कि Micro Economics की अलग स्कोप है, मैक्रो का एक अलग स्कोप है, माइक्रो के अपने प्रिंसिपल्स हैं, मैक्रो के अपने प्रिंसिपल्स हैं, मैक्रो की अपनी थ्योरी है, माइक्रो की अपनी थ्योरी है, और ये थ्योरी जो होती है बिल्कुल अपोजिट है, क्योंकि माइक्रो बात कर रहा है इंडिविजुअल लेवल पे, एक एक छोटी इकाई पे, जबकि मैक्रो बात कर रहा है टोटल लेवल पे। तो हम बोलते हैं कि जो दोनों का प्रिंसिपल्स हैं, लॉ हैं, वो बहुत ही अलग होते हैं, क्योंकि माइक्रो छोटे लेवल पे लॉ क्रिएट करेगा, मैक्रो जो है बड़े लेवल पे लॉ क्रिएट करेगा। तो बहुत जगह ऐसा होता है कि दोनों कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं। तो हम बोलते हैं कि ऐसा है कि हम माइक्रो पढ़ेंगे तो मैक्रो को हम कांस्टेंट छोड़ देंगे, जब हम मैक्रो पढ़ेंगे तब हम माइक्रो को कांस्टेंट छोड़ देंगे, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि इंडिविजुअल लेवल पे कोई जो लॉ बन रही है या कोई प्रिंसिपल्स बन रहा है तो वो सही हो, लेकिन जब हम टोटल लेवल की बात करते हैं, एग्रीगेट की बात करेंगे, तो हो सकता है कि वो गलत हो। इसे हम बोलते हैं पैराडॉक्स। इसीलिए बोला गया कि माइक्रो पढ़ेंगे तो मैक्रो कांस्टेंट है, मैक्रो पढ़ेंगे तो माइक्रो कांस्टेंट है, क्योंकि दोनों की थ्योरी अलग है, दोनों का प्रिंसिपल्स अलग है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ डिफरेंस, जो फिफ्थ डिफरेंस है वो है scope, scope of micro economics. अब देखो, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि स्कोप क्या है Micro Economics की, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको दो स्कोप लिख देना है। तो मैं दो लिख देता हूँ, प्रोडक्ट प्राइस और एक लिख देता हूँ फैक्टर कॉस्ट। ठीक है, ये हो गए दो स्कोप। वैसे आप यहाँ याद कर लो अभी कि यहाँ पे भी कुछ स्कोप है। अभी आपको सारी स्कोप जानने की जरूरत नहीं है कि माइक्रो की सारी स्कोप क्या-क्या होती है, क्योंकि रेलिवेंट ही नहीं है आपके लिए। आप सिर्फ डिफरेंस पर्पस के लिए सिर्फ दो स्कोप याद कर लो। वो दो स्कोप दो क्या क्या है, हम लिखेंगे scope of macro economics, scope of micro economics. सबसे पहला लिखेंगे theory of income and employment, ये एक स्कोप है इसका, theory of income and employment. दूसरी हम लिख देते हैं money and banking, money and banking. तो आपको जिससे सिर्फ दो स्कोप याद कर लेने हैं तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि अगर आप अभी पूरे स्कोप याद करना चाहोगे मैक्रो के तो वो आपके लिए रेलिवेंट है ही नहीं और कोई फ़ायदा भी नहीं याद करने का, क्योंकि सिलेबस में आपके है ही नहीं अभी। तो आप सिर्फ डिफरेंस पर्पस के लिए दो स्कोप याद रखो कि theory of income and employment, money and banking. Sixth difference की बात कर लेते हैं, सिक्स्थ डिफरेंस हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। एग्जाम्पल होगा ए फर्म। जब हम एक एक चीज़ के बारे में बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, Micro Economics. क्लियर है? जबकि यहाँ अगर मैं आपसे बात करना चाहूँ कि यहाँ पे एग्जाम्पल क्या होगा सर, तो यहाँ पे एग्जाम्पल आप बोल सकते हो नेशनल इनकम। अब देखो नेशनल इनकम क्या होती है, राष्ट्र की इनकम, देश की इनकम। और देश की इनकम निकालने के लिए आपको हर एक पर्सन की इनकम निकालनी पड़ेगी। जब आप एक एक की इनकम निकाल रहे थे तो वो Micro Economics थी, लेकिन जब आप पूरे को इनकम निकाल के जोड़ रहे हो, देश की इनकम कह रहे हो, तो वो क्या हो जाएगा, Macro Economics. तो वही हम कह रहे हैं कि एग्जाम्पल क्या है इसका, इसका एग्जाम्पल है ए फर्म, और मैक्रो का एग्जाम्पल हो गया नेशनल इनकम। ये छः डिफरेंस है। एग्जाम में ये फोर मार्क्स के लिए आता है, ये एग्जाम में फोर मार्क्स के लिए पूछा जाता है, और मैंने आपको छः डिफरेंस बता दिए हैं। तो कोई सी भी चार पॉइंट आप याद कर सकते हो जो आपको सही लग रहे हो। बाकी अगर आप छः याद रखते हो तो आपके लिए अच्छी बात है, एग्जाम में आप कंफ्यूज नहीं होगे, आपको दिक्कत नहीं होगा, आप कोई से भी छः पॉइंट लिख के आ सकते हो। क्लियर है? ये है difference between micro economics and macro economics. एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं क्या क्या डिफरेंस देखा हमने। सबसे पहला डिफरेंस देखा हमने माइक्रो में डेफिनेशन और मैक्रो की डेफिनेशन। फिर हमने देखा कि माइक्रो जो है स्मॉलर है, मैक्रो जो है ब्रॉडर है। फिर हमने देखा कि माइक्रो की सोल क्या है, प्राइस थ्योरी, मैक्रो की सोल क्या है, थ्योरी ऑफ इनकम। फिर हमने देखा कि जब माइक्रो पढ़ेंगे तो मैक्रो कॉन्स्टेंट होगा, हमने देखा मैक्रो पढ़ेंगे तो माइक्रो कॉन्स्टेंट होगा। फिर हमने देखा इनका स्कोप। स्कोप में हमने पांच स्कोप पढ़े हैं माइक्रो के। माइक्रो के पांचों स्कोप आपको याद होने चाहिए क्योंकि ये आपके सिलेबस में है। Theory of consumer behaviour and demand, producer behaviour and supply, product price, factor price and welfare economics. कोई से भी दो आप यहाँ लिख के आओगे। मैक्रो के दो स्कोप आप याद कर लो, अभी अभी आपको जानने की जरूरत नहीं है कितने स्कोप होते हैं और क्या क्या होते हैं। हमने दो स्कोप याद कर लिया, theory of income and employment, money and banking. फिर हमने देखा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में कहा कि एक छोटी इकाई पढ़ना, ए फर्म, ए स्कूल, ये सब क्या है, एग्जाम्पल है Micro Economics के। मैक्रो में क्या हो जाएगा, जब आप टोटल लेवल पे किसी चीज़ को पढ़ते हो तो देखा national income, calculation of national income. ये है पूरी difference between micro economics and macro economics. यहीं पे ये वीडियो खत्म होती है फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, जिससे मुझे पता चलते रहे कि वीडियो कहाँ तक पहुँच रही है और कितने लोग इसे समझने में सक्षम रह पा रहे हैं। तो और अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पे class XI की माइक्रो, Micro Economics की बहुत सारी वीडियो अपलोड होने वाली है और बहुत सारी वीडियो पहले से भी अपलोड है। तो आप यहाँ पे लॉट्स ऑफ कंटेंट पा पाओगे कॉमर्स से रिलेटेड। तो अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें जल्द से जल्द, और सब्सक्राइब कर ही रहे हो तो बेल आइकन को दबाएं, उसकी नोटिफिकेशन ऑल पे लेके जाएं, जिससे आपको मिलेगी मेरी वीडियो की अपडेट सबसे पहले। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो में। Thank you and have a nice day.